हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihari Media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बिहार के Today Breakingnews 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की बड़ी खबर, बिहार सरकार में जनसंपर्क अधिकारी की निकली वैकेंसी। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग ने सहायक निदेशक जिला जनसंपर्क अधिकारी के पद पर 31 वैकेंसी निकाली है। इन पदों के लिए आवेदन की प्रक्रिया 16 फरवरी 2021 से शुरू होगी। इच्छुक उम्मीदवार www.bpsc.bihar.nic.in पर जाकर 12 मार्च 2021 तक आवेदन कर सकते हैं। आपको बता दें कि कुल रिक्त पदों में से 10 पद अनारक्षित है, 3 पद ईडब्ल्यूएस, 6 एससी, 1 एसटी और 7 एमबीसी और 3 पिछड़ा वर्ग के लिए और 1 पिछड़े वर्ग की महिलाओं के लिए आरक्षित है। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से ग्रेजुएशन एवं मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से पत्रकारिता मास कम्युनिकेशन में डिग्री होना चाहिए। बिहार में कोरोना जांच में गड़बड़ी को लेकर एक्शन में दिखे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, बोले किसी को नहीं छोड़ेंगे। बिहार में कोरोना जांच में फर्जीवाड़े का मामला सामने आते ही बिहार सरकार ने मामले को गंभीरता से लिया है। मामले की जांच कराने के लिए स्वास्थ्य विभाग पहले ही कार्रवाई का आदेश दे चुका है। इधर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने भी मामले को नाराजगी जताई है। कोरोना जांच में फर्जीवाड़े मामले को लेकर सीएम नीतीश कुमार ने अधिकारियों से जानकारी मांगी है। सीएम नीतीश कुमार ने कहा है कि मामले की जानकारी होते ही उन्होंने स्वास्थ्य विभाग के प्रधान सचिव से पूछताछ की है। उन्होंने पूरी गंभीरता से जांच करने का आदेश भी दिया है। उन्होंने कहा कि अगर किसी भी स्तर से कोई भी गड़बड़ी किया तो उसे छोड़ेंगे नहीं, कार्रवाई करेंगे। दूसरी तरफ कोरोना जांच में गड़बड़ी मामले में बोले तेज प्रताप, कहा डबल इंजन की सरकार में लगातार हो रहा है घोटाला। जी हां, बिहार में कोरोना जांच में गड़बड़ी का मामला सामने आने पर हसनपुर विधायक तेज प्रताप ने सरकार पर हमला बोला है। तेज प्रताप ने कहा कि बिहार में जब से डबल इंजन की सरकार बनी है तब से लगातार घोटाले हो रहे हैं और सरकार साक्ष्य को छिपाने का काम कर रही है, लेकिन उन्हें यह मालूम नहीं है कि यह सब बिहार की जनता देख रही है। इसके साथ ही तेज प्रताप ने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी कोरोना वैक्सीन क्यों नहीं ले रहे हैं, उन्हें भी वैक्सीन लेनी चाहिए। तेज प्रताप ने कहा कि अब तक जो वैक्सीन उपलब्ध है उसकी पूरी तरीके से जांच नहीं की गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में कोरोना जांच में घोटाले पर केंद्र सरकार सख्त, राज्य सरकार से रिपोर्ट मांगी। नीतीश बोले कोविड जांच तो बहुत बढ़िया हुआ। जी हां, बिहार में कोरोना टेस्ट में घोटाला उजागर होने के बाद केंद्र सरकार भी हैरान हो गई है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री और स्वास्थ्य सचिव ने बिहार सरकार से जवाब मांगा है। उधर नीतीश कुमार ने कहा कि बिहार में कोरोना जांच बहुत बढ़िया तरीके से हुआ है, थोड़ी बहुत गड़बड़ी हुई होगी तो कार्रवाई होगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में एक ही मोबाइल नंबर को 26 लोगों के नाम के साथ दर्ज कर सभी की जांच कराने की जानकारी दी गई। जब पड़ताल की गई तो पता चला कि जिसका मोबाइल है उसने कभी जांच करा ही नहीं, जिनके नाम दर्ज है वे सभी फर्जी नाम है। ऐसे कई मामले उजागर हुए हैं। हद तो ये है कि कोरोना जांच कराने वाले का फर्जी नाम गढ़ने में 10 अंकों का जीरो मोबाइल नंबर भी दे दिया गया है। कांस्टेबल भर्ती की लिखित परीक्षा 14 व 21 मार्च को। बिहार पुलिस में सिपाही के 8,415 पदों पर बहाली के लिए लिखित परीक्षा मार्च में होगी। केंद्रीय चयन परिषद ने 14 और 21 मार्च को लिखित परीक्षा की तारीख घोषित कर दी है। दोनों ही दिन परीक्षा दो पालियों में होगी। केंद्रीय चयन परिषद ने परीक्षा का समय भी जारी कर दिया है। पहली पाली की परीक्षा पूर्वाह्न 10 से 12 और द्वितीय पाली की परीक्षा अपराह्न 2 से 4 बजे तक होगी। इसके अलावा अभ्यर्थियों को परीक्षा के तय समय से एक घंटा पहले रिपोर्ट करना होगा। परीक्षा के लिए ई प्रवेश पत्र 25 फरवरी से परिषद की वेबसाइट पर उपलब्ध होंगे। बड़ी खबर, बिहार, झारखंड, यूपी समेत कई राज्यों में अब ड्राइविंग लाइसेंस बनाना हुआ आसान। जी हां, बिहार, झारखंड, यूपी, मध्य प्रदेश सहित कई अन्य राज्यों में ड्राइविंग लाइसेंस का काम तेज रफ्तार पकड़ रहा है। दरअसल नए मोटर वाहन अधिनियम के लागू होने के बाद अब वैसे चालक के ऊपर मोटे जुर्माने लगाए जा रहे हैं जिसके पास या तो उनका ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है या फिर उसमें कुछ कमी है, जिसके बाद अब कई राज्यों में आम लोगों को राहत देने के लिए लाइसेंस बनाने का काम आसान बना दिया है। लोगों की सहूलियत से नजर में रखते हुए अब उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार और झारखंड, राजस्थान, दिल्ली, एनसीआर में परिवहन विभाग ने ड्राइविंग लाइसेंस बनाने के नियम को आसान कर दिया है, जिसका फायदा उठाकर अब लोग भारी भरकम जुर्माना देने से बच सकते हैं। अब घर बैठे भी लोग अपने ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पुराना ड्राइविंग लाइसेंस रिन्यू कराने का तरीके भी आसान कर दिया गया है। अब इन राज्यों में ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीके से ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन तरीके से ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए आवेदकों को राज्य परिवहन विभाग या केंद्रीय परिवहन मंत्रालय के वेबसाइट पर जाना होगा, जहां से वे घर बैठे ही अपने ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बिहार में सरस्वती पूजा में लॉ एंड ऑर्डर के लिए अर्धसैनिक बलों की दो कंपनियों की होगी प्रतिनियुक्ति। जी हां, सरस्वती पूजा पर विधि व्यवस्था बनाए रखने के लिए बिहार को दो कंपनी अर्धसैनिक बल मिले हैं। बिहार सरकार ने केंद्र से तीन कंपनी की मांग की थी, पर इसकी जगह दो कंपनी मुहैया कराई गई है। अर्धसैनिक बलों को सरस्वती पूजा के दौरान पटना समेत अन्य जिलों में जरूरत के हिसाब से प्रतिनियुक्ति किया जा सकता है। केंद्र सरकार ने बिहार में सरस्वती पूजा पर दो कंपनियों की प्रतिनियुक्ति को हरी झंडी दे दी है। इनमें से एक कंपनी रैपिड एक्शन फोर्स, जिसको हम लोग रैप से जानते हैं, और दूसरा सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी की होगी। बेरोजगार के लिए सोनू सूद का तोहफा, अब बगैर इन्वेस्ट किए कर सकेंगे बिजनेस। कोरोना काल के शुरुआती दिनों में जब लॉकडाउन हुआ था तो बॉलीवुड एक्टर सोनू सूद ने जरूरतमंद लोगों की मदद करने का सिलसिला शुरू किया था। एक बार फिर सोनू सूद बेरोजगारों की मदद करने के लिए सामने आए हैं। उन्होंने एक नई स्कीम लाने का ऐलान अपने ट्विटर अकाउंट में किया है। इस स्कीम के मुताबिक अगर जेब में पैसा नहीं है फिर भी आप खुद का बिजनेस शुरू कर सकते हैं, आप फिर भी मालिक बन काम कर सकते हैं। इस बारे में सोनू सूद ने खुद सोशल मीडिया पर बताया है। एक्टर ने एक नई स्कीम का पोस्टर शेयर करते हुए कहा कि तैयार हो जाइए। उस पोस्टर में स्पष्ट लिखा है कि अगर आपके पास जीरो इन्वेस्टमेंट है फिर भी आप मालिक बन सकते हैं। सोनू सूद इस नई मुहिम के जरिए गांव में बैठे हर नौजवान को सशक्त बनाना चाह रहे हैं। बड़ी खबर, जाप प्रमुख पप्पू यादव का ऐलान, चौदह को करेंगे पूरे देश में रेल चक्का जाम। जी हां, जन अधिकार पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष राजेश रंजन उर्फ पप्पू यादव ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि किसान की मांग को लेकर हम 14 तारीख को पूरे देश में रेल चक्का जाम करेंगे। आगे कहा कि जो आज पूरे बिहार में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के काल में जो बीते दिनों में बिहार में कोरोना वायरस के समय घोटाला हुआ है उसकी भी उच्च स्तर पर जांच किया जाए। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि जो इस घोटाले में हिस्सा लिया है उस पर जल्द से जल्द कार्रवाई किया जाए। जिसको कोरोना पॉजिटिव नहीं भी थे उसे भी कोरोना पॉजिटिव बताया। उस परिवार को काफी कठिनाई का सामना करना पड़ा। स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही से जो बिहार वासियों को कठिनाई हुई है उसकी भरपाई करे। उन्होंने धमकी देते हुए बोला, नीतीश कुमार कार्रवाई नहीं किए तो आंदोलन करेंगे। बड़ी खबर, सैनिक स्कूल नालंदा में कई पदों पर भर्ती, दसवीं पास अभ्यर्थियों के लिए भी मौका। जी हां, सैनिक स्कूल नालंदा में कला मास्टर, सामान्य कर्मचारी, वार्ड बॉय और जनरल सामान्य कई पदों पर आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। इन पदों पर भर्ती के लिए सैनिक स्कूल नालंदा की official website Sainik school Nalanda dot Bihar dot N I C dot in पर 12 फरवरी 2021 को भर्ती नोटिफिकेशन जारी किया गया है। भर्ती नोटिफिकेशन के अनुसार अभ्यर्थी इस भर्ती के लिए 3 मार्च 2021 तक आवेदन दे सकते हैं। इस भर्ती के तहत कुल रिक्तियों की संख्या 19 है और यहाँ एक कॉन्ट्रेक्चुअल भर्ती होगी। आपको बता दें कि अलग-अलग पद के लिए शैक्षणिक योग्यता भिन्न भिन्न है, इसलिए अभ्यर्थी आवेदन करने से पूर्व नोटिफिकेशन जरूर देखें। इसके लिए आवेदन शुल्क सामान्य व ओबीसी के लिए पाँच सौ रुपये व एससी एसटी के लिए तीन सौ रुपये रखा गया है। बिहार के आयुर्वेदिक, होम्योपैथी व तिब्बी कॉलेज में पीजी दाखिले के लिए 15 फरवरी से रजिस्ट्रेशन। बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने राज्य के आयुर्वेदिक, होम्योपैथी व तिब्बी कॉलेजों में पीजी के विभिन्न कोर्सों में एडमिशन के लिए रजिस्ट्रेशन तिथि जारी कर दी है। एमडी होम्योपैथी, एमडी आयुर्वेदिक व एमडी यूनानी के लिए रजिस्ट्रेशन 15 से 19 फरवरी तक रात 10 बजे तक करा सकते हैं। फीस का भुगतान 19 फरवरी को रात ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक कर सकते हैं। काउंसलिंग का कार्यक्रम 21 फरवरी को जारी किया जाएगा। वहीं ऑफलाइन काउंसलिंग 24 फरवरी को सुबह 10 बजे से शुरू होगी। इसके साथ ही आपको बता दें कि मेरिट लिस्ट का प्रकाशन 18 फरवरी को रात 8 बजे होगा। राज्य में 4 सरकारी कॉलेज व 6 निजी कॉलेज, एक निजी आयुर्वेदिक कॉलेज तथा 3 निजी तिब्बी कॉलेज हैं।
बड़ी खबर, नई दिल्ली जाने वाली श्रमजीवी एक्सप्रेस समेत लंबी दूरी की ये पांच जोड़ी ट्रेनें रद्द। जी हां, बिहार में राजगीर से नई दिल्ली जाने वाली श्रमजीवी एक्सप्रेस समेत पांच जोड़ी ट्रेन 24 मार्च तक अलग अलग तिथियों में रद्द रहेगी। श्रमजीवी एक्सप्रेस के अलावा पटना से जम्मू तवी के बीच चलने वाली स्पेशल ट्रेन, पाटलिपुत्र जंक्शन से चंडीगढ़ के बीच चलने वाली स्पेशल ट्रेन समेत कुल पांच जोड़ी ट्रेन अलग अलग तिथियों में निरस्त रहेगी। वहीं इन तिथियों में ट्रेनों के रद्द होने से यात्रियों को किराया वापस किया जाएगा। आपको बता दें कि पटना जम्मू तवी तेरह, सोलह, बीस और तेईस फरवरी को रद्द रहेगी। जम्मू तवी पटना चौदह, सत्रह, इक्कीस और चौबीस फरवरी को रद्द रहेगी। राजगीर नई दिल्ली श्रमजीवी तेरह से तेईस फरवरी तक रद्द रहेगी। वहीं नई दिल्ली राजगीर श्रमजीवी चौदह से चौबीस फरवरी तक रद्द रहेगी। पाटलिपुत्र चंडीगढ़ स्पेशल ट्रेन सत्रह से इक्कीस फरवरी तक रद्द रहेगी। वहीं चंडीगढ़ पाटलिपुत्र स्पेशल अठारह से बाईस फरवरी तक रद्द रहेगी। हावड़ा जम्मू तवी स्पेशल तेरह, सोलह, उन्नीस व बीस फरवरी तक रद्द रहेगी। वहीं कामाख्या आम्बेडकर ग्यारह से इक्कीस फरवरी के बीच रद्द रहेगी। अंत की बड़ी खबर, पहले दिन भारत ने छह विकेट खोकर बनाए 300 रन, रोहित रहाणे आउट। पहले दिन का खेल खत्म होने तक भारत ने छह विकेट के नुकसान पर 300 रन बनाए हैं। रोहित शर्मा ने धमाकेदार एक सौ इकसठ रन की पारी खेली। वहीं अजिंक्य रहाणे ने अर्धशतक लगाया है। भारत को छठा झटका लगा है। रविचंद्रन अश्विन आउट हो गए हैं। पंत और अक्षर पटेल क्रीज पर जमे हैं। भारत ने दो सौ नब्बे का स्कोर पार कर लिया है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि भारत रत्न प्राप्त करने वाली प्रथम महिला कौन है? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और डेली इसी तरह के बिहार के फटाफट पंद्रह बड़ी खबरों को जानने के लिए आप Bihari Media को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।